हेलो फ्रेंड कैसे हैं आप सब लोग दिस इस पिंकी पिंकी किचन में आप सब लोगों को बहुत-बहुत स्वागत है आज हम बनाएंगे चिकन बिरियानी चिकन बिरियानी तो सब लोग पसंद करते हैं सब के घरों में बनते हैं पर मैं आज सिंपल तरीके से चिकन बिरियान को आशा करती हूं कि आप सब लोगों को पसंद आएंगे अगर पसंद आए तो लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना भूलिए तो चेलिए स्टार्ट करते हैं चिकन बिडिया ने को बनाना मैंने सॉस्टें पे पानी चरह दिये हैं मेरा पानी बॉयल हो गया है गरम हो गया मेरा पानी अभी हम पानी में मसाला एट करेंगे मसाले में हमने लिया है जोई त्री गरम मसाला और लिया है दो देच पत्ता और लिया है मैने और निए निमने ब्लाइबार, अभी सारे मसा देखो, और पाने में, तो पिलाओ देखो अभी हम इसले चाबल एड़ करेंगे, मैंने चाबल को अच्छी तरह से वस्ट कर लिये थे पहले से और आधा घंते के लिए भिगो के रखे थे, आप भी जरूर पहले से चाबल भिगो के रखे, एक घंता भिगोने से तो बहुत अच्छा होते हैं और मुझे ज्यादा खूप नहीं करना है, एक या 90% खूप करना है चाबल को थोड़ा चला लेंगे छेनी से अभी इसमें नमक एट करेंगे स्वाद अनुसाद अब हम भटन लगा देंगे अभी दूद मेने बॉइल कर लेंगे अब माइक्रोविफ में 14 मिनिट मुझे जुटको गरम करना है मेरा राइज हो टिया है अब हम नीपू नीचे ओर देंगे इसकी मेरा राइज एक्दम खिले खिले और सफ्रेद होंगे इसके थोड़े सी ओयल भी हमने एच किये हैं अभी थोड़ा कमस्तर चला लेते हैं मेरा दूद भी गरम हो गया है अब हम निकाल लेंगे बहुत गरम है मेरा दूद गरम हो गया है मैंने किये केसर भीगो लिये हैं इसमें अभी चिकन के ओर चलते हैं मैंने कुछ चिकन की पीसेस ले लिये हैं अच्छी तरह से वाश कर लिये हैं चिकन को अभी चिकन को हम मसाले से मेरिनिट करेंगे मसाले के लिए मसाले में हम लिए हैं प्याज रसुन अद्रक अभी ले लेंगे अभी हरी मीच डाल देंगे खोड़ी बेंगे खरबूजे के चीज़ धकन लगा देंगे और मिच्टी से चला देंगे मेरा मसाला बन के रेडी है चिकन में डाल दिये है मसाला को एक रिद करके साड़े मसाले डालेंगे लाल मिच्ट के पाउडर डाले है एक चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे दो चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे दो चम्मच स्वादन सा नमक दे देंगे कलर के लिए हल्दी दे देंगे दो चम्मच वैसे हल्दी खाना भी अच्छे हैं दो चम्मच खट्टे दही अट करेंगे सारे मसाले हमने दे दिये हैं चिकन में अभी मस्टर्ड ओयल देंगे मस्टर्ड ओयल देने के बाद अभी हम मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से हमें मिलाना है चिकन को करहाई बिठा दिये हैं हमने अभी मस्टर्ड ओयल दालेंगे दो तेज पत्ता गरम मसाला बड़े इलाइची मेरा करहाई अच्छी तरह से गरम में हो गया है अभी हम चिकन डाल देंगे मेरे रिट किया हुआ चिकन कर दो नग्षे यह क्पापऊ पानी डाद लंगे अभी दो तिन आलू एट करने हैं हमें गैस को हाई करके थोड़ा सा चला लेना है अभी हम धक्कन लगा देते हैं पाच मिनित के लिए पाच मिनित हमारा हो गए है मेरा चीकन के कलर बहुत सुन्दर आए मुझे इतना ही ग्रेवी चाहिए मैं बिरियानी करहाई में ही बनाऊंगी मैंने तेजपत्ता डाल दिये हैं क्योंकि मेरा चीकन जोलेना अभी हम चीकर डाल रहे हैं इसमें अभी हम पाच में इसमें कर दो भीकर अभी हम आप मेरा चाहिए थोड़ा और ग्रेवी चाहिए मेरा चिकन डालना हो गिया है अभी हम राइस एड़ करेंगे मेरा राइस बहुत खिले खिले बने है बहुत सफेध हुए है आप भी राइस इसी तरह से बनाईए जिस तरह से मैंने बनाए है राइस को एकदम परफेक्ट हुआ है रोज वाटर एक चमच कैवरा वाटर एक चमच अगर आपके पास ना हो तो कोई बात नहीं अभी बेरिस्ता एड़ करेंगे मैंने घर पे ही बनाए है मार्केट से खरीद के नहीं लाए ए मार्केट में भी एवेलेबल होते हैं तीन चार हरी मिज डालेंगे हरी मिज डालने से खुजबू बहुत अच्छा आते हैं खाने में बहुत स्वादिस्ट लगते हैं बिरियानी मसाला मेरा पास थोड़े ही थे क्योंकि मैं इसे बनाते रहती हूँ बहुत कम चीज से बन जाते हैं ये बिरियानी घी एट करने हैं हमें थोड़ा और चाहिए मुझे घी उपर से और एक लेयर देंगे हम चाबल दूद में केसर डालके हम भिगो के रखे थे वे डाल रहे हैं अभी अभी अंडे डालेंगे बहुती सिंपल तरीके से मैंने इस डिस्क को कम्पलीट की हैं अभी उपर से बेरिस्ता देंगे अभी हम इसमें धक्कन लगांके दम में बिठा देंगे सब कुछ देना मेरा अल्मोस रेडी वाव मेरा विरियानी कितना अच्छे बने हैं बहुत खुशबू आ रहे हैं आप भी बनाएए अपको परिवार को खिलाएए थैंक यू